इस वक्त हम मौजूद हैं एस जी पी जी आई में, जहां पे नर्सेज काला रिबन बांध के काम कर रही हैं। आखिर क्या वजह है और क्या उनकी मांगें हैं और उनकी मांगें कैसे पूरी होंगी, इन सब सिलसिले से हमारे हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं नर्सिंग स्टाफ एसोसिएशन की अध्यक्ष सीमा शुक्ला जी। सीमा शुक्ला जी, क्या वजह है ये रिबन बांध के काम कर रही हैं? काफ़ी टाइम हो चुका है, तीसरा दिन है आज मेरी समझ से ये आपका प्रोटेस्ट का तरीका जो है, क्या वजह है इसकी और क्या नतीजा निकलेगा इसका अगर आपकी मांगें जो हैं नहीं पूरी होती, और कौन आपकी मांगें पूरी करेगा?
मैं सीमा शुक्ला, नर्सिंग यूनियन की अध्यक्ष, S G P G I Lucknow से। ये ब्लैक रिबन हम लोगों ने इसलिए बांध रखा है कि पिछले दस तेरह साल से हमारी जो है कैडर रिस्ट्रक्चरिंग, जो हमारा कैडर पुनर्गठन है, मेरे को खुद ही सोलह साल हो गए यहाँ पे जॉब करते हुए, लेकिन मुझे अभी तक एक भी प्रमोशन नहीं मिला। तो ये तो हमारी सबसे बड़ी मांग है। और नर्सिंग यूनियन का हमारा पदनाम जो कि ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट दिल्ली में हो चुका है, एम्स में हो चुका है पिछले तीन साल पहले, और उसके लिए हम लोग कई बार ज्ञापन दे चुके हैं, मुख्यमंत्री जी को भी दे चुके हैं, गवर्नर मैडम हमारे यहाँ की कुलाध्यक्ष भी हैं हमारे संस्थान की, उनको भी दे चुके हैं। वहाँ से भी कई लेटर आए हैं उस पर, लेकिन कोई भी प्रशासन और शासन जो भी है कोई भी कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं है। बस आज होगा, कल होगा, आज होगा, इसको टालते टालते, और ये हमारा जो है विरोध है काफ़ी दिन से चल रहा है। ब्लैक रिबन का स्टार्टिंग हमने फिर इधर किया क्योंकि अभी कोविड का समय चल रहा है, तीसरी लहर भी आने वाली है, और उसके बाद भी तीसरी लहर का ये लोग बहाना करके उसके बाद फिर हमारी मांगों को फिर ठप कर देंगे, क्योंकि हम लोगों ने पिछले दो साल से पूरा तन मन से हम, हमारे स्टाफ ने अपनी ड्यूटी दी है, ईमानदारी से ड्यूटी दी, और अभी हमारे यहाँ जो भी पीपीई किट पहन कर भी लोग आज भी काम कर रहे हैं। आज भी बेचारे वो लोग भी ब्लैक रिबन बांधे हुए हैं, हमारे साथ में हैं। अभी जो है हम लोग ब्लैक रिबन बांधे हैं, आज तीसरा दिन है, लास्ट डे है, क्योंकि कल हमारी जीबी में है गवर्निंग बॉडी की मीटिंग होती है, जो भी हमारे यहाँ पे कुछ पास कराना होता है तो वहाँ से पहले परमिशन लेनी पड़ती है, जो कि पहले हमारे संस्थान में नहीं था। लेकिन अब जो जिस चीज़ के लिए भी हम लोगों को जो भी चाहिए होता है, जो भी हमारी मांगें होती हैं, उस चीज़ को ये बहाना बना करके कह दिया जाता है कि अभी जीबी में होगा तब होगा। इसके लिए जो है सालों से लटकाए रहते हैं। पंद्रह साल हम लोगों को हो गए हैं कैडर रिव्यू के लिए, आज हो जाएगा कल हो जाएगा। उसके बाद जब से हम लोग भी यूनियन में आए तब से लगातार इसके लिए प्रयास कर रहे हैं कि आप ये बताइए, हमारे यहाँ जो है स्टाफ है 48 मतलब 54 पे ग्रेड में रिटायर होके चले जा रहे हैं, उनका नुकसान हो रहा है, उनकी पेंशन में उनको नुकसान होगा। तो उत्तर प्रदेश सरकार से और हमारे इस काम को करने के लिए जो है हमारे चीफ सेक्रेटरी सर, उनसे अनुरोध है नर्सिंग यूनियन का कि कम से कम हमारे को नर्सिंग यूनियन के लिए आप कम से कम ये सोच, नर्सिंग कैडर के लिए कम से कम ये सोचिए कि हम लोग पिछले दो साल से कितनी मेहनत से और ईमानदारी से काम कर रहे हैं। अभी वैक्सीनेशन भी, आज हमारा वैक्सीनेशन भी में जो भी ड्यूटी दे रहे हैं और कोविड में ड्यूटी दे रहे हैं, नॉन कोविड कोविड में हम लोगों ने ट्वेंटी फोर आवर्स काम किया और आज भी कर रहे हैं, और उसके बावजूद भी हम लोग को परेशान किया जा रहा है। हम लोगों ने जो है ब्लैक रिबन बांधा है, आज थर्ड डे है। उसके बाद हमारा कल उन्होंने कहा कि चार तारीख को जीबी है, कल निदेशक महोदय जी से वार्ता भी हुई है, तो उन्होंने कहा कि आप अपना विरोध वापस लीजिए, तो हमने कहा वापस जब लेंगे जब तक हम, जब आप जीबी का, अगर जो कल हमारी जीबी हो जाती है, वो भी हमारे मुताबिक जो हमने जो हमने दिए मेमोरेंडम, अगर हमारे हिसाब से अगर जो चार की कल जीबी हो जाती है तो परसों जो है हम अपना ये बहिष्कार जो है वो वापस ले लेंगे, अन्यथा जो है हम आगे जाने के लिए बाध्य होंगे। सत्रह तारीख को हमारा संपूर्ण कार्य बहिष्कार है और सात तारीख को हम लोग गांधी प्रतिमा में श्रृंखला बना करके अपने स्टाफ को ले जा करके वहाँ से जो है उनके गवर्नर मैडम के यहाँ जाएंगे और अपना ज्ञापन देंगे।
आप लोगों को कोरोना वॉरियर की भी सम्मान से नवाजा गया है और फूलों की वर्षा भी करवाई गई है। तो एक दौर ऐसा था कि जब आपको काफ़ी सम्मान मिला, काफ़ी लोगों का स्नेह और प्यार मिला, और आज आपके साथ ही ऐसा व्यवहार हो रहा है।
जी, इस चीज़ का बहुत दुख है। हमें फूलों की वर्षा नहीं चाहिए, लेकिन हमारे जो हमारे हक है वही टाइम से मिल जाए, हमारे लिए वही बहुत है। जब हमारे हमारे हक नहीं दिए जा रहे हैं तो हम हम हमारे लिए फूलों की वर्षा से क्या मतलब है। ये तो हम लोगों को एक बेवकूफ़ बनाना है कि हम फूलों की वर्षा कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं। ठीक है, ये तो मोटिवेट भी, मोटिवेशन भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ जो है मेंटली हम लोगों को हमारी चीज़ें ना दे करके मेंटली हैरेसमेंट किया जा रहा है। ये सबसे बड़ा सबसे बड़ा दुख है हमारे लिए, हमारे कैडर के लिए।
ये काफ़ी चिंताजनक विषय है इस तरीके से कि जो कोरोना योद्धा से सम्मान से सम्मानित लोग हैं और जो स्वास्थ्य कर्मी हैं, जिन्होंने कोरोना के टाइम में, कोरोना आपदा में इतना सहयोग करा, जिनकी वजह से आज उत्तर प्रदेश कोरोना मुक्त है और आगामी चुनाव में आसानी से चुनाव हो सकते हैं। सरकार अपने काम निकलवाने के बाद ऐसे योद्धाओं को दरकिनार करे, ऐसे भूले, तो ये काफ़ी चिंताजनक बात है। ऐसी pgi में नर्सिंग स्टाफ तीन दिनों से काला रिबन बांध के काम कर रहा था। इस सिलसिले में हमने बात करी तो उनको पता चला कि कार्डर रिस्ट्रक्चरिंग की मांग कर रही हैं, जिसके तहत आर के धीमन जो निदेशक हैं एस से, उससे हमारे सीनियर जर्नलिस्ट जाहिद अख्तर साहब ने बात करी। क्या बात हुई आपकी आर के धीमन साहब से इस मामले में?
ये तीन दिन से यहाँ की जो नर्सेज हैं वो काला रिबन बांध करके अपना विरोध जता रही हैं। उनकी एक मांग यही है कि एम्स की तर्ज पे उनको भी पदनाम दिया जाए, कार्डर रिस्ट्रक्चर किया जाए, ये उनकी मांग है ताकि आगे चल कर के उनके पेंशन में कोई परेशानी ना हो। और इस मामले में जब हमने आर के धीमान जो यहाँ के एस जी के निदेशक हैं उनसे बातचीत बातचीत की तो उन्होंने बहुत साफ तौर पे कहा कि इसकी कोई आवश्यकता थी ही नहीं, वो ऑलरेडी गवर्निंग बॉडी में जो परसों होने वाली है उसमें इस मैटर को पुटअप करने वाले थे।
उनका ये कहना है कि अगर वो हमारा घेराव करते हैं या इस तरह से विरोध जताते हैं तो गवर्निंग बॉडी में जाहिर सी बात है मामला अटकेगा, परेशानी होगी। वो खुद इस मामले को सुलझाने में हर तरह से लगे हुए हैं। उनका ये भी कहना है कि एस से उनकी संवेदना है क्योंकि वो यहाँ के ही स्टूडेंट रह चुके हैं, इसीलिए वो इमोशनली भी जुड़े हुए हैं। वो नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे किसी भी स्टाफ को किसी भी तरह की कभी कोई परेशानियाँ हों, लिहाजा वो इसका ख्याल रखेंगे और कोशिश करेंगे कि उनकी इस मांग पे पूरा पूरा ध्यान दिया जाए और पूरा हो जाए उनकी मांग। ये उन्होंने हमसे साफ तौर पे कहा।
पेश आए। मैं आकिब मिराज खान, Jan Sandesh Times, लखनऊ।